हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे। तो गाइस thank you हमारे चैनल को इतना प्यार देने के लिए और इतना हमें सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए हम आज देखने वाले हैं गर्भवती महिला में कौन सा एक ऐसा लक्षण दिखा तो उन्हें लड़की ladka hone की संभावना बढ़ जाती है। तो चलिए हम हमारा वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारा चैनल जेंडर प्रेडिक्शन को बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं देता। लड़का हो या लड़की, माँ के लिए दोनों भी एक ही समान होते हैं। दोनों में माँ बाप कोई भेदभाव नहीं करते हैं। ये सिर्फ एक माँ की क्यूरियोसिटी होती है, उन्हें जानना रहता है क्या उनके garbh me ladka hai या ladki, क्या उस तरह की से उन्होंने अपना रूम सजा सके, अपने बच्चे के लिए क्लोथ ले सके, कपड़े ले सके, इसलिए उनकी एक क्यूरियोसिटी होती है। वो थोड़ा अनुमान लगा करके ये सब तैयारी कर सकते हैं। उसी के लिए हमने ये वीडियो बनाए हैं। और ये जो भी हम भी बताते हैं ये वो कुछ नेट से सर्च करके बताते तो है ही, लेकिन अपना एक्सपीरियंस भी बताते हैं और कुछ हमारे बड़े बुज़ुर्ग जो बातें हमें कहते हैं वो एक्सपीरियंस, उनका एक्सपीरियंस, बड़े बुज़ुर्ग का एक्सपीरियंस हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को देख के आप कोई भी गलत कदम ना उठाइएगा। तो चलिए हम हमारा वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं गर्भवती महिलाओं में ऐसा कौन सा लक्षण दिखा तो उन्हें ladka hone की संभावना बढ़ जाती है। ऐसा माना जाता है कि अगर से गर्भवती महिलाओं को बहुत ज़्यादा भूख लगती है, उन्हें खाना खाना बहुत ज़्यादा पसंद आता है, उनको हैवी कैलोरीज लेना पसंद आता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में मटन गोश्त जो भी खाते हैं, मटन हैवी कैलोरीज जिसमें रहती है, जैसे पिज़्ज़ा वगैरह जंक फूड खाना पसंद होता है, या फिर बहुत ज़्यादा जिसमें ज़्यादा हैवी कैलोरीज होती है, अगर से उन्हें ऐसा खाना पसंद आता है तो आप अनुमान लगा सकती है कि आपको हैवी कैलोरीज लेना पसंद आ रहा है तो गर्भावस्था में आपके गर्भ में जो पल रहा है शिशु है वह एक लड़का है, आपको एक पुत्र होगा, आप इस तरह का अनुमान लगा सकती है। और फ्रेंड, आप ज़्यादा जंक फूड ना खाएं, जितना हो सके अवॉइड करिए। जंक फूड खाना सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। आप जितना हो सके गर्भावस्था में हेल्दी चीज़ खाएं, जंक फूड का सेवन ना करें। जितना आप हेल्दी फूड खाएंगे उतना बेबी को स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आप अच्छी अच्छी चीज़ें खाइए, जैसे कि दाल, जो चावल खाना, रोटी, ये जो होता है हेल्दी चीज़ हम डेली यूज़ में जो खाते हैं, इसका सेवन ज़्यादा कीजिए। और गाइस, आप सातवां आठवां नौवां महीना लगा तो आप घी का भी सेवन कर सकते हैं, आप घी का भी सेवन करिए। इससे क्या है, बच्चे की स्किन अच्छी होती है और घी खाने से आपकी डिलीवरी में भी बहुत आपको सहायता मिलती है और नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो गाइस, अगर से आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब।